अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, ब्रिज कोर्स के बारहवें दिन आप तमाम का इस्तकबाल है। चलिए देखते हैं आज की एक्टिविटी। देखिए बच्चों, look at the picture and match the following. तस्वीर देखो और नीचे जोड़ियाँ लगाओ। बच्चों यहाँ पर हमें कैपिटल लेटर की स्मॉल लेटर से जोड़ी लगानी है। देखिए यहाँ पर एक मिसाल दी गई है, टी से टी को जोड़ा गया है। यहाँ टी फॉर टेनिस और टी फॉर ट्रेन दिया गया है, तो टी को टी से यहाँ पर जोड़ा गया। आपको एस से एस को जोड़ना होगा, ए को ए से, एन को एन से, आई को आई से और पी को पी से। चलिए आगे देखिए। Encircle the small letters in each row. प्यारे बच्चों आपको स्मॉल लेटर को सर्कल लगाना है। सामने कैपिटल लेटर होगा और उसकी आड़ी लाइन में उसी का स्मॉल लेटर मौजूद है, तो उसकी आड़ी लाइन में कहाँ पर स्मॉल लेटर मौजूद है आपको उसको सर्कल लगाना है। जैसे यहाँ पर मिसाल दी गई है, ए है तो ए की आड़ी लाइन में यहाँ पर स्मॉल ए यहाँ नज़र आया तो उसको सर्कल किया गया है। ठीक है, बाकी तमाम जितने भी लेटर्स हैं उन सबको इंसर्कल कीजिए। ओके प्यारे बच्चों, अगली जो एक्टिविटी है वो स्कूल में की जाने वाली है, लेकिन हम आपको यहीं पर बता देते हैं। Identify the capital letter and small letter and put in the correct basket. इस खेल में क्या होता है बच्चों, बहुत सारे कार्ड्स रखे होते हैं, उसमें कैपिटल लेटर्स और स्मॉल लेटर्स भी होते हैं और दो बास्केट दिए जाते हैं, एक स्मॉल का और एक कैपिटल का। आपको स्मॉल लेटर स्मॉल बास्केट में और कैपिटल लेटर कैपिटल के बास्केट में डालना होता है। चलिए देखिए आगे। अब यहाँ पर भी ये भी खेल स्कूल में खेला जाने वाला है, फिर भी हम आपको बता देते हैं कि बच्चों को कार्ड्स बांट दिए जाते हैं, हर एक के पास कोई ना कोई लेटर होता है। फिर पूछा जाता है कि who has जे, यानी जे किसके पास है, तो वो बच्चा कहता है I have जे, वो बच्चा कहता है मेरे पास जे है। पूछा जाता है who has ओ, ओ किसके पास है, फिर जिसके पास ओ होता है वो कहता है I have ओ। तो इस तरह का ये खेल होता है। जब स्कूल खुलेंगी तो इंशाअल्लाह हम ये खेल खेलेंगे। ठीक है, फिर मिलेंगे अगले वीडियो के साथ। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़, अस्सलाम वालेकुम।